हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सभी? आशा करती हूँ आप सभी बहुत ही अच्छे होंगे। स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel smart study 101 पर। मैं हूं दिव्या वर्मा। तो दोस्तों, आज से आप लोगों की बीए की ड्राइंग की क्लासेस स्टार्ट हो रही हैं और सिलेबस तो आप लोग जानते ही होंगे, और अगर आपके पास सिलेबस नहीं है तो आप हमारे टेलीग्राम चैनल से जुड़ जाइए, वहाँ पर मैंने आप लोगों को पीडीएफ सेंड की हुई है, डाउनलोड कर लीजिए। ठीक है, चलिए मैं आप लोगों को सिलेबस बता ही देती हूँ। आपकी फर्स्ट यूनिट है Pre Historic Painting यानी कि प्रागैतिहासिक चित्रकला। फिर सेकंड यूनिट है Indus valley civilisation and Jogimara, Sindhu घाटी सभ्यता और जोगीमारा। थर्ड यूनिट है Karle caves, Bhaja caves, Nasik caves. तो कार्ले, भाजा, नासिक, इन तीन गुफाओं के बारे में पढ़ना है। फिर चौथी यूनिट है अजंता और बाघ। पांचवी यूनिट है सित्तनवासल, बादामी, सिगिरिया। और छठी यूनिट है एलिफेंटा, एलोरा। सातवीं यूनिट है मौर्यकाल, शुंगकाल। और आठवीं यूनिट है कुषाण काल और गुप्त काल। तो ये रहा आपका First semester का सिलेबस। टोटल आठ यूनिट हैं जो आपको पढ़नी है। तो स्टार्ट करते हैं फर्स्ट यूनिट से, और आपकी फर्स्ट यूनिट है Pre Historic Painting यानी कि प्रागैतिहासिक चित्रकला। दोस्तों, आप लोगों को सारी unit one by one complete करवा दी जाएंगी, इसलिए आप लोगों को इधर उधर भटकने की कोई ज़रूरत नहीं है। बस आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि मैं जैसे ही वीडियोस अपलोड करूं आपके पास नोटिफिकेशन तुरंत पहुंच जाए और आप जल्दी से उस वीडियो को देख सकें। ठीक है, बाकी वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को लाइक कीजिएगा और अपने साथियों के साथ में इस वीडियो को शेयर भी कीजिएगा। तो सबसे पहले हम लोग पढ़ेंगे चित्रकला की उत्पत्ति। चित्रकला की उत्पत्ति कैसे हुई, आदिमानव को क्या आवश्यकता पड़ी चित्र बनाने की। ठीक है, चलिए देखते हैं। मानव जीवन की भांति कला के उदय का इतिहास भी बड़ा रहस्यमय, विराट और अज्ञात है। मनुष्य ने जिस समय प्रकृति की गोद में अपनी आंखें खोली, उसी समय से ही उसने अपने जीवन को सुखी समृद्ध बनाने की कोशिश की और इसको फलीभूत करने हेतु उसने ऐसी कृतियों का सृजन किया जो उसके जीवन को सुखद और सुचारू बना सके। यहीं से मनुष्य की ललित भावना जाग उठी और उसने अपनी मूक भावनाओं को अनगढ़ पत्थरों के यंत्रों तथा तूलिका से टेढ़ी मेढ़ी रेखाकृतियों को गुफाओं और चट्टानों की भित्तियों पर अंकित कर दिया। देखिए, जो आदिम मनुष्य था उसका मानना था कि किसी पशु का अगर हम पहले से चित्र बना लेते हैं, बाद में उसको मारते हैं, तो उस जो वो जो पशु होता है या फिर वो जानवर होता है उस पर हमारा कंट्रोल हो जाता है। ये लोग चित्र बनाते थे, फिर कुछ भी जादू टोना पूजा पाठ कुछ भी करते हों, उनका ऐसा मानना था कि उस पर हमारा कंट्रोल हो जाता है और उस जानवर को हम आसानी से मार सकेंगे।
और आदिमानव ने चित्र कहाँ बनाए? आप लोग सोच रहे होंगे कि तब के समय में पेपर या फिर कपड़ा वगैरह तो होता नहीं था, तो ये लोग चित्र बनाते किस पे थे? तो बड़ी बड़ी पत्थर की शिलाओं पर इन्होंने चित्र बनाए, गुफाओं में चित्र बनाए। और चित्र बनाने के लिए इन्होंने इस्तेमाल क्या किया, किस चीज़ से चित्र बनाए? तो पत्थर पर पत्थर से खुरच का चित्र बनाए, तूलिकाओं का इस्तेमाल किया। तूलिकाएँ क्या होती हैं? तूलिकाएँ यानी कि ब्रश। और इनके ब्रश किस चीज़ से बने होते थे ये अभी आप लोगों को आगे बताया जाएगा। चलिए आगे देखते हैं। अब आदिम चित्रकला को देखते हुए चित्रकला की परिभाषा दी गई है, चलिए देख लेते हैं। किसी समतल धरातल जैसे भित्ति, काष्ठफलक आदि पर रंग तथा रेखाओं की सहायता से लंबाई, चौड़ाई, गोलाई तथा ऊंचाई को अंकित कर किसी रूप का आभास करना चित्रकला है। तो ये परिभाषा आदिम चित्रकला को देखते हुए विद्वानों ने दी है। बाकी चित्रकला की बहुत सारी परिभाषाएं हैं, अलग-अलग विद्वानों ने अपनी अलग-अलग परिभाषा दी है। मानव की उत्पत्ति और विकास क्रम। तो पृथ्वी पर मानव की उत्पत्ति कैसे हुई? जिस रूप में मनुष्य अब दिखता है, क्या पहले भी ऐसे ही था? चलिए देखते हैं। पृथ्वी का जन्म करोड़ों वर्ष पहले सूर्य से हुआ। इसके धीरे धीरे ठंडे होने पर कीट पतंगों, मछलियों, जानवरों आदि का आविर्भाव हुआ और मानव का आज जो रूप है वह वनमानुष का ही सुधरा हुआ रूप है। तो जो मनुष्य का रूप इस समय है ये पहले आदिमानव हुआ करता था, जिसका धीरे धीरे विकास हुआ और आज के मानव में परिवर्तित हो गया। चित्रकला का भी विकास मनुष्य के विकास के साथ ही संभव हो पाया है। जैसे जैसे मानव सभ्यता का विकास होता गया वैसे वैसे कला के माध्यम, स्वरूप एवं तकनीक भी बदलती रही। जीव के विकास क्रम को चार भागों में विभाजित किया जा सकता है। पहला है एजोइक युग, सेकंड पोलोजोइक युग, थर्ड मेसोजोइक युग और फोर्थ सिनोजोइक युग। ये जीव के विकास के क्रम हैं। अभी आगे इनके बारे में आप लोगों को बताया जाएगा। तो एजोइक युग में क्या था? इस युग में पृथ्वी पर एक कोष्ठक जैव ही था। एक कोष्ठक यानी कि एक कोशिकीय जीव ही था। यह जैव आज से लगभग एक अरब पचास करोड़ वर्ष पूर्व पृथ्वी पर विकसित हुआ। तो जीव की उत्पत्ति सबसे पहले कब हुई थी? एजोइक युग में। ठीक है, सबसे पहले एजोइक युग में जीव की उत्पत्ति हुई थी। और कौन सा जीव था? तो वो एक कोष्ठक या फिर एक कोशिकीय जीव था। फिर अगला है पेलोजोइक युग। अब इसमें क्या हुआ? इस युग में सर्वप्रथम अकशेरुकी प्राणियों जैसे सिवार, स्पंज, रेंगने वाले जीवधारियों, पक्षियों तथा विशालकाय वृक्षों और जंगलों के रूप में विकसित हुआ। तो पेलोजोइक युग में क्या होता है? अकशेरुकी प्राणियों का जन्म होता है। अकशेरुकी प्राणी वे होते हैं जिनके रीढ़ की हड्डी नहीं पाई जाती है, ठीक है, जिनमें सिवार, स्पंज और रेंगने वाले जीवधारी, पक्षियों और विशालकाय वृक्षों का, जंगलों का निर्माण हुआ। आगे देखते हैं, फिर आता है मेसोजोइक युग। इस युग में कशेरुकी जीवों का विकास हुआ, जिन्हें सरीसृप या फिर रेप्टाइल्स कहते हैं। तो मेसोजोइक युग में कशेरुकी जीवों जिनके रीढ़ की हड्डी पाई जाती है, कशेरुकी जीव कौन से होते हैं जिनके रीढ़ की हड्डी पाई जाती है, तो इन जीवों का विकास हुआ, जिनमें सरीसृप यानी कि रेंगने वाले जो जीव हैं वो महत्वपूर्ण हैं। फिर अगला आता है सिनोजोइक युग। ये लास्ट युग था। इस युग में आज पाए जाने वाले जीवों का विकास हुआ। इसमें स्तनधारी जीव यानी कि मैमल्स उत्पन्न हुए, जिनमें वनमानुष भी था, जिसका बदला हुआ स्वरूप आज के मानव जैसा है। तो सिनोजोइक युग ये अंतिम काल है, इसी में वनमानुष का जन्म होता है। प्रागैतिहासिक काल। अब हम लोग प्रागैतिहासिक काल के बारे में जानेंगे। किसे कहते हैं प्रागैतिहासिक काल? तो सबसे पहले इसकी परिभाषा देख लेते हैं। वह काल जिसकी कोई लिखित विवेचना ना हो, सिर्फ साक्ष्यों और प्रमाणों के आधार पर ही उसकी लिखित विवेचना प्रस्तुत की गई हो, प्रागैतिहासिक काल कहलाता है। यानी कि ऐसा काल जिसके बारे में हमें कोई लिखित सामग्री ना मिली हो। आदिमानव ने कोई भी चीज़ हमारे लिए लिख कर नहीं बताई है, क्योंकि उसे लिखना पढ़ना तो आता ही नहीं था, वो लिखेगा क्या। केवल साक्ष्यों और प्रमाणों के आधार पर उसकी लिखित विवेचना प्रस्तुत की गई हो। यानी कि हम लोगों ने ही, जो विद्वान थे, उन्होंने प्रागैतिहासिक काल के साक्ष्यों के आधार पर लिखित विवेचना प्रस्तुत की है। हमें उस समय के औजार मिले, ठीक है, गुफाएं मिली जिनमें हमें चित्र मिले, तो इस प्रकार के बहुत सारे साक्ष्य मिले जिन्हें देखकर विद्वानों ने उस काल की लिखित विवेचना खुद प्रस्तुत की है। तो ऐसे काल को क्या कहते हैं? प्रागैतिहासिक काल, ठीक है। और यदि आपको कोई डाउट होता है तो आप हमसे टेलीग्राम चैनल पर जुड़ जाइए, वहाँ पर आप हमसे क्वेश्चन भी पूछ सकते हैं, ठीक है। बाकी आगे देखते हैं। प्रागैतिहासिक चित्रकला को अध्ययन की सुविधा की दृष्टि से हम इसे तीन खंडों में विभाजित कर सकते हैं। तो प्रागैतिहासिक काल के तीन भाग किए गए हैं। पहला है पूर्व पाषाण काल या pura pashan kal, जिसे इंग्लिश में क्या कहते हैं? मेगालिथिक एज। तो pura pashan kal का समय है तीस हज़ार से पच्चीस हज़ार ईसा पूर्व। फिर अगला आता है सेकंड, madhy pashan kal या मध्य प्रस्तर युग, इसे इंग्लिश में क्या कहते हैं? मेसोलिथिक एज, जिसका समय है पच्चीस हज़ार से दस हज़ार ईसा पूर्व। फिर थर्ड है उत्तर पाषाण काल या नव प्रस्तर युग। नव पाषाण काल कह लीजिए, उत्तर पाषाण काल कह लीजिए, नव प्रस्तर युग कह लीजिए, सब एक ही नाम है। जिसे इंग्लिश में क्या कहते हैं? नियोलिथिक एज, जिसका समय है दस हज़ार से तीन हज़ार ईसा पूर्व। तो प्रागैतिहासिक चित्रकला को हम तीन भागों में विभाजित कर सकते हैं, जो यहाँ पर आप लोगों को बताया गया है। और इनका जो समय है ये आप लोगों को अलग-अलग किताबों में भिन्न भी मिल सकता है, तो परेशान होने की कोई ज़रूरत नहीं है, एक समय आप याद रखिए, ठीक है। आगे देखते हैं।
अब सबसे पहले हम लोग पढ़ेंगे pura pashan kal के बारे में। चलिए देखते हैं। इस युग में मानव प्रकृति निर्मित गुफाओं में रहता था। वह किसी भी प्रकार की भवन संरचना या आर्थिक उत्पादन से अनभिज्ञ था। वह केवल पत्थर, हड्डी तथा लकड़ी के मोटे व भद्दे औजार बनाता था। तो पूरा पाषाणकालीन मानव को किसी भी चीज़ का कोई ज्ञान नहीं था। ये प्रकृति निर्मित गुफाओं में रहते थे और इनका मुख्य उद्देश्य था हंटिंग, यानी कि शिकार करना और अपना पेट भरना। शिकार करने के लिए ये जिन औजारों का उपयोग करते थे वो भी एकदम बेडौल भद्दे किस्म के होते थे, क्योंकि इन्हें नहीं पता था कि अगर कोई लकड़ी है उसका एक सिरा नुकीला बना दिया जाए तो वो मारने में उससे आसानी होगी। इन्हें किसी चीज़ का ज्ञान ही नहीं था। जैसे ही कोई पत्थर टूटा फूटा मिल गया वो वैसे ही जानवर पर फेंक कर उसे मार देते थे। नहीं मरता था दोबारा मारते थे, ठीक है। लेकिन इन्हें इतना ज्ञान नहीं था कि अगर पत्थर को नुकीला बना दिया जाए तो उससे क्या होगा, हमें शिकार करने में आसानी होगी, ठीक है। आगे देखते हैं। भारत में सर्वप्रथम ब्रुसफुट नामक विद्वान ने प्रस्तर युग के औजारों की खोज मद्रास के समीप पल्लावरम नामक स्थान पर की थी। तो एक विद्वान थे जिनका नाम था ब्रुसफुट। इन्होंने सबसे पहले भारत में मद्रास के समीप पल्लावरम नामक एक स्थान पड़ता है, यहीं पर प्रस्तर युग के औजारों की खोज की थी, यानी पाषाण युग के जो औजार थे उनकी खोज की थी। आगे देखते हैं। इसके पश्चात प्रस्तर युग के अन्य स्थान जैसे सोवा, नर्मदा व साबरमती नदी की घाटियों में मिले। इसके अलावा उड़ीसा, मैसूर एवं मद्रास आदि भी ऐसे प्रांत हैं जहां प्राचीन प्रस्तर युगीन औजार व हथियार मिले हैं। तो ये कुछ ऐसे क्षेत्र हैं जहां पर हमें पाषाण युग के औजार मिले हैं। भूगर्भ शास्त्रियों के अनुसार दक्षिण भारत का क्षेत्र सबसे प्राचीन क्षेत्र माना जाता है, जहां अनेक प्राचीन प्रस्तर युगीन विभिन्न स्थलों की खोज हुई है। इस समय का मनुष्य क्वार्टिजाइट मनुष्य के नाम से पुकारा जाता था। आगे देखते हैं। मध्य प्रदेश के मुरैना जनपद के पहाड़गढ़ सियोपुर क्षेत्र के करीब पच्चीस हजार वर्ष पुराने चित्र प्रोफेसर डीपीएस द्वारिकेश ने खोजे, जिनके विषय शिकारी व शिकार के संबंधित हैं, जो गेरू व सफ़ेद रंग में बने हुए हैं। तो मध्य प्रदेश के मुरैना जनपद में एक क्षेत्र पड़ता है सियोपुर, तो यहाँ पर डीपीएस द्वारिकेश ये प्रोफेसर हैं। इन्होंने पच्चीस हजार वर्ष पुराने चित्रों की खोज की और चित्रों में क्या है तो प्रमुख रूप से शिकारी और शिकार को दिखाया गया है, जो कि गेरू और सफ़ेद रंग में बने हुए हैं। इस युग के मानव की जीविका का मुख्य आधार शिकार था। pura pashan kal में ही मानव ने आग की खोज भी कर ली थी। तो pura pashan kal में मानव ने आग की खोज की थी, इस पॉइंट को ध्यान रखिएगा। आगे देखते हैं।
फिर आता है मध्य पाषाण युग। अब मध्य पाषाण युग क्या है, चलिए देखते हैं। यह युग किसी काल विशेष का संकेत नहीं करता है, अपितु यह समय पूरा पाषाण काल के बर्बर जीवन और नवपाषाण काल के सभ्य जीवन के संधि काल का है। देखिए, पूरा पाषाण कालीन जो मानव था वो बर्बर जीवन व्यतीत करता था, उसे किसी भी चीज़ से कोई मतलब नहीं था। जब उसे भूख लगी, शिकार किया, पेट भरा और फिर ऐसे ही गुफाओं में पड़ा रहा। फिर अगले दिन जब उसे भूख लगी, फिर शिकार किया, फिर यही काम उसका निरंतर चला करता था, उसे किसी अन्य चीज़ से कोई लेना देना नहीं था। फिर क्या होता है, धीरे धीरे मनुष्य का विकास करता है, वो बस्तियों में रहने लगता है। जिन पशुओं को वो मार कर उसका मांस खाता था उन्हीं को वो पालने लगता है, खेती करना स्टार्ट कर देता है। ठीक है, तो इस प्रकार से बर्बर जीवन से सभ्य जीवन तक वो कैसे पहुंचा, अचानक से तो कोई चीज़ें नहीं होती हैं। तो इन्हीं के बीच का जो समय है इसी को कहते हैं मध्य पाषाण काल। ठीक है, जिसमें मानव ने बहुत सारे सुधार किए। चलिए आगे देखते हैं। इस समय मानव ने अपने औजारों को और अधिक सुडौल व ज्यामितीय रूप प्रदान किया। इन औजारों को माइक्रोलिथ्स लघु पाषाण उपकरण कहा जाता है। तो माइक्रोलिथ्स जो है ये मध्य पाषाण काल की एक प्रमुख देन है। अब मैंने आप लोगों को बताया कि पूरा पाषाण काल में मानव पत्थरों को ऐसे ही इस्तेमाल करता था, जैसे ही वो होते थे उनको वैसे ही इस्तेमाल कर लेता था, ना कोई उसमें सुधार, कुछ भी नहीं। लेकिन फिर मध्य पाषाण काल में क्या होता है, मानव ने उन औजारों को छोटा किया, ठीक है, नुकीला बनाया। तो इस प्रकार से देखिए, माइक्रो का मतलब क्या होता है, छोटा, और लिथ्स का मतलब पत्थर, यानी कि पत्थर के छोटे औजारों को बनाना इसने स्टार्ट किया मध्य पाषाण काल में। ब्रैकेट में लिखा भी है लघु पाषाण उपकरण, लघु यानी कि छोटे, पाषाण यानी कि पत्थर, उपकरण यानी कि उपकरण, औजार। तो मध्य पाषाण काल में मानव ने औजारों को छोटा किया। ठीक है, मध्य प्रदेश, गुजरात, सिंध, आंध्र प्रदेश व कश्मीर आदि प्रदेशों में परिष्कृत औजारों के आधार पर यह कहा जा सकता है कि मध्य प्रस्तर युगीन मानव सौंदर्य की सहज अभिव्यक्ति के लिए निरंतर प्रयास रहा। तो कुछ स्थान हैं जहाँ पर मध्य पाषाण कालीन औजार मिले हैं, जैसे मध्य प्रदेश, गुजरात, सिंध, आंध्र प्रदेश, कश्मीर, इन क्षेत्रों पर जो औजार मिले हैं इन्हें देखकर लगता है कि मनुष्य को सुंदरता या फिर सौंदर्य का ज्ञान होने लगा था। ठीक है, आगे देखते हैं। फिर आता है नवपाषाण काल। इस युग के अवशेष बहुत कम मिले हैं और जो भी उदाहरण मिले हैं उनमें से अधिक बेल्लारी के आसपास प्राप्त हुए हैं। तो नवपाषाणकालीन अवशेष हमें ज़्यादातर कहाँ देखने को मिलते हैं? बेल्लारी के समीप। ठीक है, अब मानव पशुपालन व कृषि जैसे धंधे अपनाने लगा और कलात्मक बर्तन भांडों का भी प्रयोग आरंभ हो गया जो उसने चाक पर बनाए थे। तो मनुष्य ने अब पशुओं को पालना शुरू कर दिया, कृषि करना स्टार्ट कर दिया और बर्तन बनाने शुरू कर दिए। बर्तन उसने किस चीज़ पर बनाए? तो चाक पर बर्तन बनाए। चाक क्या होता है? तो चाक वो होता है जिस पर कुम्हार मिट्टी के द्वारा बर्तन बनाता है, ठीक है। जो गांव के लोग होंगे वो जानते होंगे चाक क्या होता है, बाकी आप सर्च करके देख सकते हैं। आगे देखिए, उसके पुराने घुमक्कड़ी स्वभाव में परिवर्तन आया। अब उसने गांव में बसना शुरू कर दिया। पहले क्या होता था, मानव को जहाँ पर खाने पीने की चीज़ें मिलती थी, ठीक है, जानवर मिलते थे शिकार करने के लिए, वहाँ पर वो रहता था। जब उस क्षेत्र के जानवर समाप्त हो जाते थे तब वो दूसरी जगह चला जाता था। लेकिन फिर क्या हुआ, मानव ने गांव में बसना शुरू कर दिया क्योंकि उसने खेती अपना ली। अब खेती के लिए जब आप फसल बोएंगे तुरंत तो उग नहीं जाएगी, उगने में टाइम लगेगा, तो आपको उस स्थान पर रहना भी पड़ेगा, ठीक है। आगे देखते हैं, इस युग का गढ़ा हुआ गोल यंत्र नर्मदा नदी की घाटी से प्राप्त हुआ। यहीं से दरियाई घोड़े तथा अन्य पशुओं की अश्मीभूत हड्डियां भी प्राप्त हुई हैं। कुछ स्थानों पर हिरौंजी के टुकड़े, सिलनुमा पत्थर प्राप्त हुए हैं जिन पर हिरौंजी की पिसाई की जाती थी। अब हिरौंजी क्या होता है? तो हिरौंजी एक पत्थर होता है जिसे पीस कर लाल रंग प्राप्त किया जाता है, ठीक है। इस समय के पॉलिश किए गए यंत्र भी मिले हैं। इस प्रकार पूर्व पाषाण युग का मानव कुडापा तथा मद्रास सिटी के क्षेत्र तक सीमित रहा, परंतु उत्तर पाषाण युग का मानव सारे भारतवर्ष में फैल गया और बेल्लारी उसका प्रमुख केंद्र बन गया। आगे देखते हैं, सर्वप्रथम उत्तर पाषाण युग के मानव ने चित्रकला का प्रयोग किया और इस समय के प्राप्त चित्रकला के उदाहरण विभिन्न स्थानों पर सुरक्षित हैं। तो चित्रकला की शुरुआत नवपाषाण काल से होती है, ध्यान रखिएगा इस पॉइंट को। प्रागैतिहासिक काल के नौ प्रस्तर युगीन मानव ने भारत के सैकड़ों स्थानों पर चित्रावशेष छोड़े हैं, जैसे बेल्लारी, वायनाड, एडक्कल, सिंघनपुर, बुंदेलखंड, विंध्याचल, मिर्जापुर, रामगढ़, हरनी हरण, बिल्ला सारंगम इत्यादि। तो इन स्थानों पर प्रागैतिहासिक कालीन हमें चित्र देखने को मिलते हैं। आगे देखते हैं, संपूर्ण भारत में अनेक प्रागैतिहासिक कालीन कला केंद्र मिले हैं, जिनमें भीमबेटका जो कि मध्य प्रदेश में है, संसार का सबसे बृहद केंद्रों के रूप में सामने आया है। तो भीमबेटका जो कि मध्य प्रदेश में स्थित है, ये विश्व में सबसे बड़ा प्रागैतिहासिक कालीन कला केंद्र है। भारत के प्रागैतिहासिक चित्रों की खोज करने वाले विद्वानों में Carlyle, Cockburn, Brodrick, Stuart Piggott, D H Gordon, Junner, Leonard Adam, Shri एवं श्रीमती अल्विन, पर्सी ब्राउन, पंचानन मित्र, मनोरंजन घोष, वाकणकर आदि प्रमुख रहे हैं। तो कुछ विद्वानों के नाम दिए गए हैं जिन्होंने प्रागैतिहासिक काल के चित्रों की खोज की है।
आगे देखते हैं, भारत में प्रागैतिहासिक काल के चित्र शिला चित्रों की खोज का श्रेय आर्चीवाल कार्लाइल व कॉकबर्न को जाता है। तो भारत में सबसे पहले प्रागैतिहासिक काल के शिला चित्रों की खोज किसने की थी? आर्चीवाल कार्लाइल और कॉकबर्न ने। प्रागैतिहासिक काल के प्रमुख स्थल, अब हम लोग पढ़ेंगे कि प्रागैतिहासिक काल के कौन-कौन से ऐसे स्थल हैं जहां पर हमें चित्र देखने को मिले हैं। प्रागैतिहासिक काल के सर्वाधिक स्थल मध्य प्रदेश से प्राप्त हुए हैं। तो सबसे ज़्यादा प्रागैतिहासिक कालीन स्थल हमें कहाँ से मिले हैं? मध्य प्रदेश से। मध्य प्रदेश के प्रमुख क्षेत्र, अब मध्य प्रदेश के कौन-कौन से क्षेत्र हैं? तो पचमढ़ी, होशंगाबाद, सिंघनपुर, मंदसौर, भीमबेटका और पहाड़गढ़, ये मध्य प्रदेश के कुछ ऐसे क्षेत्र हैं जहाँ पर हमें प्रागैतिहासिक कालीन चित्र मिले हैं। अब सभी के बारे में आगे हम लोग डिटेल में पढ़ेंगे। तो सबसे पहले पढ़ते हैं पचमढ़ी के बारे में। यह स्थान महादेव पर्वत श्रृंखला में स्थित है। पचमढ़ी के आसपास पाँच मील के घेरे में करीब पचास गुफाएं हैं। दरिया या फिर गुफाएं हैं, दरिया कह लीजिए, गुफाएं कह लीजिए, एक ही चीज़ है। इन सभी में प्रागैतिहासिक चित्र उपलब्ध हुए हैं। पचमढ़ी चित्रों की खोज डी एच गार्डन नामक विद्वान ने की थी। तो पचमढ़ी की खोज किसने की थी? डी एच गार्डन ने। और ये स्थान कहाँ स्थित है? तो महादेव पर्वत श्रृंखला में पचमढ़ी की गुफाएं स्थित हैं। आगे देखते हैं, यहाँ चित्रों के कई स्तर प्राप्त हुए हैं। पचमढ़ी में जो चित्र मिले हैं उनके कई स्तर हैं। पहले स्तर में क्या है? पहले स्तर में तख्ती व डमरू नुमा मानव आकृतियाँ बनाई गई हैं। दूसरे स्तर में क्या है? दूसरे स्तर में हाथ पैरों वाली बेडौल ओजपूर्ण आकृतियों का निर्माण किया गया है। इनमें उसका अहेरिया यानी कि शिकारी रूप ही अभिव्यंजित होता है। ठीक है, तो पहले स्तर में तख्ती और डमरू नुमा मानव आकृतियाँ बनाई गई हैं, कुछ इस प्रकार से, ऐसे डमरू होता है तो कुछ इस प्रकार से आकृतियाँ बनी हुई हैं। ठीक है, और फिर सेकंड स्तर में क्या होता है? इसमें मानव को शिकारी रूप में दिखाया गया है, शिकार करते हुए। फिर जो तीसरा रूप है इसमें क्या है? तीसरे स्तर में आकृतियाँ कुछ स्वाभाविक बनी हुई हैं। इस स्तर वाले चित्रों में आखेट के लिए प्रस्थान करते, शहद एकत्र करते हुए मनुष्य, घुड़सवार योद्धा, शस्त्रधारी सैनिक, वाद्य यंत्रों को बजाते हुए वादक और घरेलू जीवन से संबंधित चित्रों को यहाँ दरी दीवारों पर अंकित किया गया है। तो तीसरे स्तर वाले चित्रों में क्या दिखाया गया है? जो दैनिक जीवन के कार्य होते हैं वो यहाँ पर बने हुए हैं। ठीक है, आगे देखते हैं।
फिर अगला आता है होशंगाबाद। होशंगाबाद पंचमढ़ी से 45 मील दूर नर्मदा नदी के तट पर स्थित है। ये नर्मदा नदी के किनारे स्थित है और पंचमढ़ी से 45 मील की दूरी पर है। यहाँ आजमगढ़ एक प्रमुख स्थान है जहाँ मनोहारी चित्रण हुआ है। इनमें जंगली भैंसे, घोड़े, हाथी सवार, अस्त्रधारी घुड़सवारों के चित्र मिले हैं। जिराफ समूह, चार धनुर्धारी आदि छेपांकन यानी स्टेंसिल पद्धति में निर्मित हैं। तो होशंगाबाद में जिराफ समूह, चार धनुर्धारी, जंगली भैंसे, घोड़े, हाथी सवार, अस्त्रधारी घुड़सवार इस प्रकार के चित्र प्राप्त हुए हैं। अब स्टेंसिल चित्र क्या होते हैं तो देखिए यहाँ पर इस प्रकार से कुछ स्टेंसिल हैं जो आपको मार्केट में मिल जाएंगी। तो जहाँ पर आपको चित्र बनाना है स्टेंसिल को उठाइए, वहाँ पर रख दीजिए। बीच का जो खाली स्थान है यहाँ पर कलर लगाया जाता है। फिर स्टेंसिल को हटाने पर जो खाली स्थान है यहाँ पर कलर लग जाएगा और आपकी आकृति वहाँ पर छप जाएगी। तो इस प्रकार से स्टेंसिल चित्र बनाए जाते हैं। अब आप सोच रहे होंगे कि आदिमानव के पास में स्टेंसिल कहाँ से आ गई, तो वो अपने चित्र अलग प्रकार से बनाता था। जैसे हाथ है, इसको दीवार पर रख दीजिए और पीछे से रंग फूंक दीजिए, तो जहाँ पर हाथ रखा हुआ है, जितना स्थान हाथ ने घेरा हुआ है, ये स्थान आपका खाली रहेगा, बाकी जगह पर कलर लग जाएगा। तो इस प्रकार से भी स्टेंसिल चित्र आदिमानव ने बनाए हैं। बाकी उन्होंने अपने औजारों को छापा है। ठीक है, आगे देखते हैं। छलांग लगाता बारहसिंघा एक अन्य सुंदर चित्र है जो गहरी पृष्ठभूमि पर पीली रेखाओं से बनाया गया है। ये होशंगाबाद का ही चित्र है। यहाँ की मानव आकृतियों में गति है। होशंगाबाद की जो मानव आकृतियाँ हैं उनमें गति दिखाई गई है। आगे देखते हैं, अगला स्थान है सिंघनपुर। सिंघनपुर नामक ग्राम छत्तीसगढ़ के रायगढ़ रियासत में माठ नदी के किनारे पूर्व की ओर स्थित है। पहले सिंघनपुर मध्य प्रदेश में ही आता था, लेकिन जब मध्य प्रदेश का बंटवारा हुआ, अलग राज्य छत्तीसगढ़ बना, तो सिंघनपुर जो स्थान है ये छत्तीसगढ़ के दायरे में आने लगा और ये माठ नदी के पूर्व में स्थित है। सिंघनपुर के चित्रों की खोज 1910 ईस्वी में डब्ल्यू एंडरसन ने की थी। यहाँ पर कुल 50 गुफाएं हैं। सिंघनपुर में कितनी गुफाएं हैं? तो 50 गुफाएं हैं। इसके द्वार पर असंयत कंगारू का चित्र है। सिंघनपुर में जो चित्र प्राप्त हुए हैं उस गुफा के द्वार पर असंयत कंगारू का चित्र बना हुआ है। असंयत कंगारू का मतलब है कि कंगारू का जो चित्र बना हुआ है ये सही तरीके से नहीं बना है। आगे देखते हैं, सिंघनपुर के पास एक सुरंगनुमा गुफा में पशुओं का अंकन बहुतायत में है, जिसमें घोड़ा, बारहसिंघा, हिरण, भैंसा, सांड, सूंड उठाए हाथी तथा खरगोश आदि सजीव चित्रांकन है। तो सिंघनपुर के पास एक सुरंगनुमा गुफा है जहाँ पर ये जानवरों के चित्र मिले हुए हैं। ठीक है, कौन कौन से चित्र मिले हैं? घोड़ा, बारहसिंघा, हिरण, भैंसा, सांड, सूंड उठाए हाथी और खरगोश।
यहीं पर एक गुफा की दीवार पर जंगली सांड को पकड़ते हुए बर्छी से छेदते हुए आखेटकों का मनोहारी दृश्य है। इसी दीवार पर एक अन्य चित्र में घायल भैंसा बुरी तरीके से तीरों से बंधा हुआ दम तोड़ रहा है। उसके चारों ओर भाले लिए शिकारियों का दल है। तो ये चित्र मिले हैं सिंघनपुर से। आगे देखते हैं, नेक्स्ट है मंदसौर। यह मध्य प्रदेश के मंदसौर जिले में मोरी नामक स्थान पर स्थित है। मंदसौर कहाँ है? तो मंदसौर जिला पड़ता है जहाँ पर स्थान है मोरी, तो मोरी नामक स्थान पर ये चित्र प्राप्त हुए हैं। और यहाँ पर तीस पहाड़ी खोहे हैं। खोहे का मतलब गुफा, दरी कह लीजिए, खोहे कह लीजिए, गुफा कह लीजिए या फिर केव्स। केव्स इंग्लिश में गुफा को कहते हैं, तो सारे एक ही नाम हैं। जिनमें प्रमुख रूप से स्वास्तिक, चक्र, सूर्य, सर्वतोभद्र, अष्टदल कमल व पीपल की पत्तियों के प्रतीकात्मक चिन्ह बने हुए हैं। तो मंदसौर में कौन-कौन से चित्र मिले हैं? स्वास्तिक, चक्र, सूर्य, सर्वतोभद्र और अष्टदल कमल, पीपल की पत्तियों, इस प्रकार के चित्र वहाँ पर मिले हैं। और ये चित्र कैसे हैं? प्रतीकात्मक हैं, यानी प्रतीक रूप में इन चित्रों को बनाया गया है। आगे देखते हैं, देहाती बांस से बनी गई बनाई गई गाड़ियाँ भी यहाँ पर चित्रित हैं। नृत्यरत मानव, पशु और पशुओं को हाँकने वाले दिखाए गए हैं। फिर अगला स्थान है भीमबेटका। यह मध्य प्रदेश की राजधानी भोपाल से 40 किलोमीटर दक्षिण में भीमबेटका नामक पहाड़ी पर स्थित है। तो भीमबेटका एक पहाड़ी है और यहीं पर गुफाएं मिली हैं। भीमबेटका की खोज उज्जैन विश्वविद्यालय के प्रोफेसर वी एस वाकणकर ने की थी। यह प्रागैतिहासिक काल का संसार का बृहत्तम केंद्र है। अभी आप लोगों को बताया जा चुका है कि भीमबेटका संसार का या फिर विश्व का सबसे बड़ा प्रागैतिहासिक काल का कला केंद्र है। और इसकी खोज किसने की थी? तो उज्जैन विश्वविद्यालय के प्रोफेसर जिनका नाम है वी एस वाकणकर, इन्होंने भीमबेटका की खोज की थी। आगे देखते हैं, यहाँ करीब 500 गुफाओं में चित्रों का अपूर्व संसार बसा है। ऐसी विस्मयपूर्ण प्रागैतिहासिक चित्रशालाएं अन्यत्र नहीं मिली। यहाँ पर प्राचीन प्रस्तर युग से भी बहुत पहले के मानव के अस्त्र शस्त्र मिले हैं। लगता है कि यह केंद्र आदिमानव की राजधानी के रूप में रहा होगा। यहाँ पर बहुत प्राचीन अस्त्र शस्त्र मिले हैं, ठीक है। तो जिन्हें देखकर क्या लगता है कि यह केंद्र जो आदिमानव है उसकी राजधानी रहा होगा। आगे देखते हैं, यहाँ चित्रों के दो स्तर मिले हैं। भीमबेटका में जो चित्र मिले हैं उनके दो स्तर प्राप्त हुए हैं। पहले स्तर में क्या है? पहले स्तर के चित्रों में शिकार, नृत्य, हिरण, बारहसिंघा, सुअर, जंगली भैंसा आदि जानवरों को स्वतंत्र रूप से चित्रित किया गया है।
पहले स्तर में जानवरों को स्वतंत्र रूप से दिखाया गया है। फिर दूसरे स्तर में क्या है? दूसरे स्तर में मानव को जानवरों के साथ अंतरंग मित्र के रूप में दिखाया गया है। यह वह युग है जब मनुष्य ने खेती पशुपालन के उन्नत तरीके ढूंढ लिए थे। तो पहले के चित्र में जब मानव पशुओं का शिकार करता था तब के चित्र हैं। फिर अगले स्तर में क्या है, जब मानव ने पशुओं को अपना मित्र बना लिया, उन्हें पालने लगा, तो अपने चित्रों को जानवरों के साथ में बनाया उसने। ठीक है। भीमबेटका को विश्व धरोहर की सूची यूनेस्को में 2003 में शामिल किया गया था। तो ध्यान रखिएगा कि भीमबेटका को 2003 में विश्व धरोहर सूची यानी यूनेस्को में शामिल किया गया है। आगे देखते हैं, अगला आता है पहाड़गढ़। ग्वालियर से लगभग 150 किलोमीटर दूर मुरैना जिले में पहाड़गढ़ के निकट आसान नदी के किनारे लगभग 10,000 ईसा पूर्व से लेकर 100 ईस्वी के बीच की गुफाएं और शिलाएं प्राप्त हुई हैं। यहाँ 1500 वर्ग मीटर के क्षेत्र में फैली हुई गुफाएं हैं। इस समय यह गुफाएं जंगली मधुमक्खियों के छत्तों से भरी हुई हैं। यहाँ के चित्रों में मनुष्य और जानवर आदि बने हैं। मानव आकृतियों को तीरों, धनुषों, भालों से युक्त हाथी घोड़ों पर सवार दिखाया गया है। तो इस प्रकार के चित्र हमें कहाँ मिले हैं? पहाड़गढ़ में। आगे देखते हैं उत्तर प्रदेश के प्रमुख क्षेत्र। अब मध्य प्रदेश के क्षेत्र हम लोगों ने पढ़ लिए हैं, अब पढ़ेंगे उत्तर प्रदेश के क्षेत्र। तो उत्तर प्रदेश के कौन-कौन से क्षेत्र हैं? मिर्जापुर, मानिकपुर, लिखुनिया, हरनी हरन, जिसमें आपका सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट है मिर्जापुर। ठीक है, चलिए सबसे पहले पढ़ेंगे मिर्जापुर के बारे में। इलाहाबाद मुगलसराय रेल मार्ग पर मिर्जापुर जिले से करीब 30 किलोमीटर की दूरी पर स्थित विंध्याचल पर्वत की कैमूर श्रृंखलाओं के अंदर सोन नदी की घाटी में 100 से अधिक गुफाएं प्राप्त हुई हैं। तो मिर्जापुर की गुफाएं कहाँ मिली हैं? विंध्याचल पर्वत है जिसकी कैमूर श्रृंखला है, यानी कैमूर एक पहाड़ी है छोटी सी, वहाँ पर सोन नदी की घाटी में 100 से अधिक गुफाएं मिली हैं। मिर्जापुर क्षेत्र की गुफाओं में गैंडा, हिरण, सुअर तथा बारहसिंघा का चित्रण अत्यधिक स्वाभाविकता व यथार्थतापूर्ण हुआ है। लिखुनिया दरी एक छोटी सी पहाड़ी पर गरई नदी के किनारे स्थित है। यहाँ कुछ घुड़सवार पालतू हथनी की मदद से जंगली हाथी को पकड़ते हुए दिखाए गए हैं। इसी क्षेत्र में लोहरी नामक स्थान की एक दरी में एक आदमी हाथ में जलती हुई मसाल लिए बाघ का सामना कर रहा है। यहाँ पर पीले, काले, लाल व सफ़ेद रंगों का प्रयोग किया गया है। ठीक है, तो लोहरी का चित्र है एक, ये इम्पोर्टेंट चित्र है कि एक आदमी हाथ में मसाल लिए हुए है जलती हुई और बाघ का सामना कर रहा है। ये लोहरी से चित्र प्राप्त हुआ है। आगे देखते हैं, फिर अगला आता है मानिकपुर। यह स्थान बांदा जिले के अंतर्गत आता है। मानिकपुर बांदा जिले के अंतर्गत आता है। यहाँ सरहाट, करियाकुंड, कपंटिया आदि स्थानों पर मिले प्रागैतिहासिक चित्र महत्वपूर्ण हैं। सरहाट स्थान में तीन अश्वों का गेरू द्वारा ओजपूर्ण अंकन है। यहाँ एक स्थान पर सुसज्जित द्वार पर एक चोंचदार पुरुष बनाया गया है, जिससे यह अनुमान लगाया जा सकता है कि यह कोई तंत्र मंत्रशाला होगी। तो सरहाट में कौन कौन से दो चित्र मिले हैं? तो एक है तीन अश्वों का गेरू द्वारा अंकन, यानी कि तीन घोड़े बनाए गए हैं जो कि गेरू रंग से बनाए गए हैं, और एक चोंचदार पुरुष बैठा हुआ बनाया गया है। तो इस चोंचदार पुरुष चित्र को देखकर ऐसा लगता है कि यह कोई तंत्र मंत्रशाला होगी, यानी जादू टोने वाला कोई स्थान रहा होगा। आगे देखते हैं, करियाकुंड में बारह सिंघा का पीछा करते हुए धनुर्धारियों का चित्र मनोहारी है। आगे देखते हैं बिहार के प्रमुख क्षेत्र। अब बिहार के क्षेत्र पढ़ते हैं। इस प्रदेश में शाहाबाद व चक्रधरपुर ऐसे स्थान हैं जहां कुछ चित्र अच्छी अवस्था में मिले हैं। चक्रधर के एक दृश्य में कुछ व्यक्तियों को लेटे हुए दिखाया गया है जो शिकार की विजय पर गौरवान्वित प्रतीत हो रहे हों। उनकी फैली भुजाएं इस भाव को सशक्त रूप से व्यक्त कर रही हैं। तो बिहार के दो ही प्रमुख क्षेत्र हैं जहां पर चित्र कुछ अच्छी हालात में मिले हैं। एक है शाहाबाद और दूसरा है चक्रधरपुर। चक्रधरपुर के एक चित्र में क्या दिखाया गया है कि कुछ व्यक्ति लेटे हुए हैं और अपनी भुजाओं को इस प्रकार से फैलाए हैं जैसे उन्हें देखकर लग रहा हो कि ये शिकार की विजय के पश्चात लौटे हों और अपने को बहुत ज़्यादा गौरवान्वित महसूस कर रहे हों। आगे देखते हैं राजस्थान के प्रमुख क्षेत्र। मेवाड़ क्षेत्र में आहाड़ एवं गिलुंड ऐसे स्थान हैं जहां शिकारी जीवन से ऊपर उठकर मानव ने खेती व पशुपालन का धंधा शुरू किया था। तो मेवाड़ के एक क्षेत्र हैं आहाड़ और गिलुंड, यहाँ पर ऐसे चित्र या फिर ऐसे अवशेष मिले हैं जिन्हें देखने से क्या लगता है कि यहाँ का मानव खेती और पशुपालन का धंधा शुरू कर चुका था। और ये चित्र नवपाषाण काल के हैं क्योंकि नवपाषाण काल में ही मानव ने खेती और पशुपालन अपनाया था। और अगर शिकार संबंधित चित्र मिलते हैं तो इससे समझा जा सकता है कि ये चित्र pura pashan kal के हैं, क्योंकि pura pashan kal में ही मानव को किसी भी चीज़ का ज्ञान नहीं था, वो केवल शिकार पर या फिर हंटिंग पर डिपेंड था। नेक्स्ट है अल्निया। ये गुफा चित्र कोटा से 22 किलोमीटर दूर अल्निया नदी के किनारे स्थित हैं। अल्निया कहाँ स्थित है? राजस्थान में कोटा से 22 किलोमीटर दूर अल्निया नदी पड़ती है, उसी के किनारे ये गुफा चित्र मिले हैं।
यह चित्र ईसा से लगभग पाँच हजार वर्ष पूर्व के हैं। सभी चित्र गेरू से बने हैं। आसपास के लोग इन्हें सीता जी के मांडड़ों से संबोधित करते हैं। यही इम्पोर्टेंट है। अल्निया में जो चित्र प्राप्त हुए हैं तो आसपास के जो लोग हैं रहने वाले, वो इन चित्रों को क्या कहते हैं? सीता जी के मांडड़ों, इस नाम से संबोधित करते हैं। यहाँ हिरण, शेर, भालू, गाय, बकरी, जंगली सांड, मानव आकृतियों व शिकार चित्रों की भरमार है। दक्षिण भारत के प्रमुख क्षेत्र। दक्षिण भारत के प्रमुख स्थानों में रायचूर, कुप्पगल्लू स्थानों पर भव्य शिलाचित्र मिले हैं। तो ये स्थान पढ़ने में कुछ अटपटे लग सकते हैं क्योंकि दक्षिण भारत में हैं। दक्षिण भारत के नाम कुछ इसी प्रकार से होते हैं। लंदन विश्वविद्यालय के पुरातात्विक श्री एवं श्रीमती अल्चिन ने सन 1955 में रायचूर की ऋष्यमूक पर्वतमाला में आदिम खोज करके यह सिद्ध कर दिया कि प्रस्तर मानव भारत के केवल उत्तरी भाग में ही नहीं अपितु समस्त भारतवर्ष के विभिन्न क्षेत्रों में जीवन यापन हेतु बसा हुआ था। तो अभी हम लोगों ने जितने भी स्थान पढ़े हैं सभी उत्तर भारत के थे, लेकिन ये स्थान कहाँ के हैं? ये दक्षिण भारत के हैं। और दक्षिण भारत के स्थानों की खोज किसने की थी? तो 1955 में श्री एवं श्रीमती अल्चिन ने, यानी कि हस्बैंड वाइफ दोनों ने मिलकर खोज की थी। ठीक है, और कहाँ पर? तो रायचूर की ऋष्यमूक पर्वतमाला में। आगे देखते हैं आदिम चित्रकारों की विषय वस्तु, यानी आदिमानव ने विषय वस्तु के रूप में क्या अपनाया, इनके चित्रकारी के टॉपिक क्या थे, चलिए देखते हैं। आदिम मनुष्य के चित्रों की प्रमुख विषय वस्तु आखेट थी। ध्यान रखिएगा, आदिम मनुष्य की प्रमुख विषय वस्तु क्या थी? आखेट, शिकार या फिर हंटिंग कह लीजिए। उसने बारहसिंघा, महिष, हिरण, घोड़ा, शेर, गैंडा जैसे पशुओं को शिकार करते हुए चित्रित किया है। दूसरे स्तर में वही भयानक जीव जंतु उसके मित्र के रूप में चित्रित हैं। उदाहरण के लिए घुड़सवार पशुओं को चराते, उनका दूध दुहते और कृषि कार्य करते। देखिए जो स्टार्टिंग के चित्र हैं, यानी कि pura pashan kal वाले, तो उन चित्रों में मनुष्य को जानवरों का शिकार करते हुए दिखाया गया है। और जो बाद वाले चित्र हैं जिनमें मनुष्य को ज्ञान हो चुका था कि जिन जानवरों को हम मार कर तुरंत खा जा रहे हैं, अगर इसको पाल लिया जाए तो इनसे हमें दूध मिल सकता है और ये हमारे बहुत सारे काम आ सकते हैं। ठीक है, तो जो बाद वाले चित्र हैं उसमें मनुष्य और जानवर के बीच में मित्रता दिखाई गई है, दोनों को साथ में चित्रित किया गया है। ठीक है, आगे देखते हैं। स्त्री, पुरुष, बच्चे सभी मानव आकृतियों को तीर, कमान, भाला, लाठी आदि शस्त्रों के साथ में दिखाया गया है। कृषि जीवन के अंतर्गत पशुपालन, बैलगाड़ियाँ, नौका विहार, मधु संचय, यानी कि मधु का मतलब होता है शहद, तो शहद एकत्र करना आदि रूप चित्रित हैं। आमोद प्रमोद संबंधी चित्र उनके रसिक जीवन की झांकी प्रस्तुत करते हैं।
और आमोद प्रमोद के चित्र भी हैं, जैसे कि संगीत का आनंद लेते हुए, खेलते कूदते हुए, ठीक है, इस प्रकार के चित्र भी बनाए गए हैं। चित्रों में भावना, संवेग, अभिव्यक्ति की लालसा, विजय की कहानी, जादू टोना इत्यादि प्रेरणाएं रही हैं। इन चित्रों में कहीं पर भी प्रकृति अथवा प्राकृतिक आपदाओं का अंकन नहीं के बराबर हुआ है। यह आश्चर्य की बात है कि प्रकृति की खोज में लगे आदिमानव ने इन चित्रों में कहीं पर भी बादल, आकाश, पेड़ पौधों, नदी, पर्वत आदि का अंकन नहीं किया है। तो ध्यान रखिएगा कि आदिमानव ने कहीं पर भी नदी, पेड़ पौधे, पर्वत इन चीज़ों का अंकन नहीं किया है। यहाँ तक कि वो जिस गुफा में रहता था उसका भी अंकन कहीं पर भी नहीं किया है। आगे देखते हैं प्रागैतिहासिक शिला चित्रों की विशेषताएं। प्रागैतिहासिक काल के जो चित्र हैं उनकी क्या विशेषताएं रही हैं, ठीक है, चलिए देखते हैं। तो पहला पॉइंट है, चित्र प्रायः खुरदुरी चट्टानों की दीवारों, गुफाओं के फर्शों, छतों और भित्तियों पर बनाए गए हैं। यहाँ पर भित्ति होगा, ठीक है, भित्तियों पर बनाए गए हैं। चित्र प्रायः लाल, गेरू एवं हिरौंजी, काले कोयला या काजल, सफ़ेद खड़िया रंग से बने हैं। इन चित्रों को तैयार करने एवं इस्तेमाल करने से पूर्व इन्हें पशुओं की चर्बी में मिलाया जाता था। तो चित्र कैसे बने हैं? लाल रंग से बने हैं। लाल रंग में किस चीज़ का इस्तेमाल किया गया है? तो गेरू और हिरौंजी। और काले रंग में कोयला और काजल का इस्तेमाल किया गया है और सफ़ेद खड़िया से चित्र बनाए गए हैं। और इन चित्रों को इस्तेमाल करने से पहले इनमें पशुओं की चर्बी को मिलाया जाता था। ध्यान रखिएगा, पशुओं की चर्बी का ये लोग इस्तेमाल करते थे रंगों में। आगे देखते हैं, चित्रों में कहीं-कहीं आकृति की सीमा रेखा को नुकीले पत्थर से खोद कर बनाया गया है, जिससे वह स्थायी रहे और वर्षा के पानी में घुल ना जाए। तो कहीं-कहीं पर उन्होंने क्या किया है, नुकीले पत्थर से चित्र को खोद दिया है, जिससे कि वह चित्र स्थायी रहेगा। तूलिका किसी रेशेदार लकड़ी, बांस या नरकुल आदि को एक सिरे से कूट कर बनाई जाती थी और पशुओं के पुट्ठे की हड्डी की प्याली में रंग घोलने के लिए इस्तेमाल किया जाता था। तो तूलिका ये लोग कैसे बनाते थे? लकड़ी, बांस या नरकुल का एक सिरा कूट देते थे। जैसे कि गांव में लोग दातून करते हैं तो क्या होता है, लकड़ी ही होती है और उसका एक सिरा दांत से कूट दिया जाता है तो ब्रश के तरीके से बन जाता है। तो उसी प्रकार से ये लोग ब्रश बनाते थे। और रंग रखने के लिए जिस प्याली का इस्तेमाल करते थे वो प्याली क्या होती थी? तो जानवरों के पुट्ठे की हड्डी की प्याली होती थी। आगे देखते हैं, आकृतियों के निर्माण में सीधी, वक्र और आयताकार आदि ज्यामितीय रूपाकारों का प्रयोग है, जो प्रायः सांकेतिक जान पड़ती हैं। इनमें स्वास्तिक, त्रिभुज, वृत्त, षटकोण तथा आयत शामिल हैं। ज्यामितीय आकारों का प्रयोग प्रकृति की विभिन्न शक्तियों या जादू के विश्वासों को व्यक्त करने हेतु किया गया है। तो ऐसा माना जाता है कि इन्होंने जो ज्यामितीय आकारों का प्रयोग किया है ये प्रकृति की शक्तियों और जादू टोने को व्यक्त करने के लिए किया है। तो आपकी प्रागैतिहासिक कालीन चित्रकला समाप्त होती है और नेक्स्ट वीडियो आपकी जल्द ही अपलोड कर दी जाएगी। आप चैनल को सब्सक्राइब करके रखिए ताकि मैं वीडियोस जैसे ही अपलोड करूँ आपको पता चल सके। ठीक है दोस्तों, तो आज के लिए बस यहीं तक। I hope आप लोगों को मेरी ये वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कीजिए और अपने साथियों के साथ में इस वीडियो को शेयर भी कीजिएगा। हमारे साथ जुड़ने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और हम आपके साथ टेलीग्राम चैनल पर भी उपलब्ध हैं। आप चाहें तो हमारे साथ टेलीग्राम चैनल पर भी जुड़ सकते हैं, जिसकी लिंक मैं इस वीडियो के कमेंट बॉक्स और डिस्क्रिप्शन बॉक्स दोनों में पिन कर दूंगी। तो फिर मिलते हैं दोस्तों ऐसी किसी नई वीडियो के साथ। तब तक आप जुड़े रहिए हमारे साथ। धन्यवाद दोस्तों, जय हिंद।